नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं तेजी से बढ़ता digital media platform Vardaan express. Vardaan express के आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे छतरपुर कलेक्टर की, जो कि स्वच्छता और सफाई को लेकर सकारात्मक सोच रखते हैं और उनके द्वारा अक्सर साफ सफाई पर विशेष गौर किया जाता है। इसलिए वह रात के वक्त भी शहर की व्यवस्थाओं को देखने के लिए निकल पड़ते हैं और जहां पर भी उन्हें गंदगी दिखती है तत्काल प्रभाव से संबंधित विभाग को वह सूचित करते हैं और यहां पे सफाई को लेकर लगातार संकल्पित हैं। इसी को लेकर अब एक नगरपालिका द्वारा नई मशीन खरीदी गई है जिसमें ऑटोमेटिक स्वीपिंग होती है, जिसको लेकर यह मशीन छतरपुर आ चुकी है और इसका ट्रायल वर्जन देखने के लिए छतरपुर कलेक्टर संदीप जीआर मौके पर पहुंचे और रात के वक्त ही उन्होंने इसका ट्रायल वर्जन देखा कि आखिरकार यह मशीन कैसे सफाई करती है।
इस खबर के प्रायोजक हैं हेमा एल्युमिनियम एंड प्लाई। हमारा पता new Chandpura industries area, Panna road, Chhatarpur.
तो इस वीडियो के माध्यम से आप लगातार देखिए कि कैसे यहाँ पे छतरपुर के कलेक्टर संदीप जी आर मौके पर पहुंचे हुए थे और उन्होंने सफाई का हालचाल जाना। इसके साथ ही ऑटोमेटिक रोड स्वीपिंग मशीन को नगर पालिका ने जो खरीदा है उसका ट्रायल वर्जन रात के वक्त देखा गया और यह मशीन एक घंटे में छः से आठ किलोमीटर लंबी सड़क को साफ कर देती है। दावा किया जाता है कि इस मशीन के चलने से सड़क पर धूल नहीं, धूल का एक भी कण नहीं रहता, बल्कि एकदम क्लीन हो जाती है और मशीन में झाड़ूनुमा सिस्टम लगा हुआ है। इसके साथ ही वैक्यूम क्लीनर भी फिट है। इसके अलावा सफाई के दौरान धूल भी नहीं उड़ती और ऐसा कहा जाता है कि यह छिड़काव भी करती है ताकि धूल ना उड़े। तमाम चीज़ों को लेकर यह मशीन छतरपुर आ चुकी है, जिसकी तस्वीरें आप लगातार स्क्रीन पर देख रहे हैं कि किस तरीके से छतरपुर नगर पालिका सीएमओ माधुरी शर्मा और छतरपुर कलेक्टर संदीप जीआर के अलावा तमाम अमला मौजूद है जो रात के वक्त इस मशीन का निरीक्षण कर रहा है और शहर को साफ बनाने के लिए संकल्पित है। अब लेकिन देखना यह होगा छतरपुर नगर पालिका कब तक इसका सदुपयोग कर पाती है या फिर ये पहले आई मच्छर मशीन फॉगिंग मशीन की तरह धूल खाती नज़र आती है, क्योंकि फॉगिंग मशीन भी लाखों रुपए खर्च करके नगर पालिका द्वारा खरीदी गई थी, लेकिन कुछ समय बाद अब वह धूल खाती हुई नज़र आ रही है। तो इस तरीके से ये दूसरी मशीन छतरपुर में आई हुई है जिसका काम सफाई करना है और ये ऑटोमेटिक संचालित होती है। तो यह मशीन अब देखना इस बात को होगा कि नगर पालिका कब तक इस मशीन की केयर करती है और छतरपुर शहर को कितना साफ और सुंदर बना पाती है। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स पर अपने ज़रूर सुझाव दीजिए। इसके अलावा हर खबर हर अपडेट को जानने के लिए लगातार देखते रहिए vardaanexpress।